हेलो दोस्तों मैं हूं नुतन मेता और आप से भी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल मेडिडिट्यूब में आज की इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं iset partial जो एक यूनिट है। जिसमें cancer का अध्यन क्या जाता है उसके बारे में जानेंगे लेकिन cancer के एक अध्यन किसी भी बेख्ती को नहीं हो जाता है। श्यूका मतलब होता है स्वाद ऐश्úcar होता है तो उसके बेशाब चीज सब्सके क्या मतलब होता है उंको का मतलब होता है ट्यूमर उंको का मतलब होता है ट्यूमर और लोजी का मतलब आप सब पहले से ही जान रहे लोजी का मतलब क्या होता है एस्टरडी लोजी का मतलब होता है एस्टरडी तो इस तरह से इसका डिफनेशन क्या वनेगा ए ब्रांच of medical science in which study and treatment of tumour. तो इसमें क्या किया जाता है ओंकोलोजी के अंदर यह एक आउंको लोजी गेज़े क्या कौन है उसके बादे में जानेंगे फादर ओफ ओंकोलोजी फादर ओफ ओंकोलोजी बीजे केनेडी और यह एक अमेरिकन फिजीशियन थे तो ओंकोलोजी का मतलब क्या होता हुँ तो आप ने जान लिया ओंकोलोजी में क्या होता है कि ट्यूमर का ट्रीटमेंट किया जाता है उसका ट्यूमर के बारे में डिसकसन किया जाता है और उसका ट्रीटमेंट किया जाता है लेकिन अब जानेंगे जो ट्यूमर आखिर का जी कर trap. नी थनलब से कहते हैं तो तो त्यूनर को जाना जाना जाता है तो तो अठीन कीन नाम उनको याना जाता है तो यह प्रफित क्पर समत्तुन से जिसरी जानता है है और इसको new growth भी कहते हैं जैसे के हमारे बौडी में हमारी सरित की सबसे चोटी काई जो होती है एगन बनता है और ओर और न क्या होता है कि सिस्टम से क्या होता है कि बोडी बनता है इस तरह से होता है हमारे बोडी की एक तरह के सिक्वेंस है सबसे छोटी इकाई सेल है जह हम लोग साइटोलोजी पढ़ते हैं तो साइटोलोजी में क्या होता है कि एक होता है माइटोटिक एक होता है मियोसिस माइटोटिक जो होता है कि समसुत्री विभाजन में क्या होता सेल का एक सेल से दो सेल बनेंगे और जो दो सेल से चार सेल बनेंगे यह नॉर्मल कंडिशन होता है और इसी में क्या होता है कि अर्धसुत्री में क्या होता है कि सेल जो होता है एक सेल से क्या होगा कि दो सेल से एक सेल इस तरह का अर्धस को हार्म पहुंचाता है तो आखिर ट्यूमर होता क्या उसके डेफिनेशन तो जान लेते हैं इस डिफाइंड एज एबनॉर्मल मास ऑफ टीशू दा ग्रोथ फूच एक्सीड एंड अनकोडिनेटेड उद डेट ओफ नॉर्मल टीशू एंड ग्रोथ परसीस्ट इवेन आफ्टर रिमूबल ऑफ एस्टुमूलस डेट हैंज काउज नियोपलाज्म नियोपलाज्म कोई क्या कहते हैं कि न्यूग्रोथ भी कहते इसी को क्या कहते हैं न्य और फिर भी इसका क्या होements of tissueanka पर यहीं होता है तो रहता है इसका इन्शिक्राइब अज्वेत सेट मुन अफरोढ़िट में लなた यह दो सक्तम्र मुटायच उखनाया स्चेमिक्षवर्ग कैस्वेड़िग अब और साक्वन फवीच्वा मध्स मांस्वक्त नुकीं आं ग्रह Sel 2 Cale, 2 Cale से फिर क्या होगा कि 4 Cale लेकिन इस case में क्या होगा कि 1 Cale से 2 Cale, 2-10-20-30-45 इसरह सी यह बढ़ते चला जाता है इसका कोई मतलब लीमिटेशन ही नहीं रहता है, abnormal mass of tissue रहता है क्या होता कि ऐसा अंकंट्रोल इसका क्या होता है कि Growth होता है, uncoordinated रहता है जो हमारा नॉर्मल सेल का डिवीजन होता है उसमें उस तरह से मिलता जुलता नहीं रहता है एकदम ग्रोथ करते ही जाता है तो इस कंडिशन को जो होता है इसको कहते हैं ट्यूमर ट्यूमर जो होते हैं यह दो टाइप के होते हैं एक होते हैं बेनाइन ट्यूमर दूसरा होता जो होता है यह खतरनाक होता है जहां मंतहां जिसको मंत्रिस धक्का-मुक्खा करके सब्सक्षार्ग को इनफेक्टेट कर देता है लेकिन पिरुष और ही तक इसका ग्रोथ होते रहता है तो चलिये जानते हैं अखर क्या होता है और इसको है नियो प्लाज्म को कहते है और इसको नियो फ्लाज्म को हुआ करते हैं और इसको ही न्यू ब्रोथ करते हैं dory इसका दो टाइप ऑУटा एक होता है वे खोलता था नियुसेंट होता है उसे बहुत सी चीजों का दिक्कते का सामना करना पड़ता है उनके life एक तरह से बरबाद हो जाती है इस तरह सेods अगर है आगर जी पर हुआ है उस एरिया को का और करे हटा दिया तो फिर से ठीक हो जाती है तो चलिए देखते हैं यह जो है हार्मलेस ग्रोथ है डेट डज नोट है डेट डज नोट है डा केपेबिलीटी टू एस्प्रेट इसका जो होता है कि इसके पास जो फैलने की जो केपेबिलीटी उतना नहीं होता है मेटा इस्टेटिस उसको कहते हैं टर्मनेलोजी में इन वे और इंवेटट टीशू मतलब इसका जो होता है कि उतना टीसू में फैलने की केपेबिलीटी नहीं होती है दूसरे इसका इसका आउकाद नहीं है यह अपनी दिवार के इंदर रहता है क्या होता है कैपसुलेटेट तो इसका जो में डिफरेंस क्या होता है इसका जो यह होता है कि यह जो स्राउंडिंग एरिया जो है उसमें यह नहीं फैलता है दज नोट के पेबिलिटी तु एस्प्रीड इसमें क्या होता है कि फैलने के उतना के पेबिलिटी नहीं होती है डेजंट इन्वेड इंटु स्राउंडिंग और स्राउंडिंग जो आसपास के टीशू एरिया है ब्लड ब्लड बेसल से अधर और और उर्गन से उसमें भी क्या होता है कि इसका यह नहीं फैलता है लेकिन मिलेगनें ट्यूमर क्या होता हिरु पहलों की होता हुँद है झालता है अगर किसी बेटीति महारा की को फोर्साथ इसके करके रख देता है उसके लाइफ को तहष नहसकर के यह प्यास कर यह के छोर्फिल से उठने ही पाती है यहें कि कहा जाता कि की स्र pressing अमीर करबा सकते हैं लेकिन किसी अमी तुम buffet को हम साहिभ है, आपके हाव और अर्ग पनिता कई। रहां कहो हैरी मिन में शेंधु सिह सहरा उलाघ क कोरा ना fino-देर बंसक्तिक को फापके कि एक आगर शेंधू करने बंसक्तिक विपन देले पेänd कहा नहीं के दोड़ि व्यूम्-टे रह सिंधुता है, ह्यूम्ट छ यह सब्सक्राइब करना इतना इंपॉसीबल और फॉसीबल नहीं है ट्यूमर में इतना अवकाद होता है कि किसी को धक्का मुखका मार के इंफेक्टेड कर देगा किसी ze aftir complex खता हैं तो इतना जभरकर के उसको इनफेक्टेड करके यतना ज़्यादय यह मझ्बूत ही होता है और certain श्रहघर करने के तो यह अपने तक ज待 आ है टूमर और restriction का होता है यह प्यक्रण तो आपने इमीन तक जाना है ूमिल चलिए अब जानते है cancer क्या होता है तो cancer जो होता है the word cancer is derived from Greek word जो cancer जो है यह Greek word से लिया गया derived form from Greek word crab Greek word crab से लिया गया है जो यह Greek word है यह इसमें ग्रीक वर्ड क्रेब से लिया गए है और क्रेब का मतलब होता है इसमें ग्रीक वर्ड क्रेब का मतलब होता है उसके बाद है Similarly मतलब उसी तरह The disease cancer जो cancer disease है यह spread in all direction यह भी क्या होता है कि उसी तरह जैसे crabs fast in all direction इसी तरह क्या होता है कि जो disease है यह भी move करता है यह भी spread होता है हमारे body के all direction में spread होना start हो जाता है The word cancer spread is usually abbreviated as a CA केंसर जो होता है चैन 도 को किसी का किसी नकीन उडिंचे लंग हैघ तो अगर आप conscious यह से जो डॉलेच्टर कमने देखेंगे तो तक यह लिखेंगे ट्रयांगल सेफ रहेगा ट्रयागलू स का सी ये लंग अगर प्रोस्टेट में कैंसर है तो इस तरह से डियागनोसिस करके लिखा रहेगा सी ए प्रोस्टेट अगर सर्विक्स में कैंसर रहता है तो इस तरह से क्या होता है कि डिनोट किया जाता है यह बहुत ही खतरनाक होता है क्या होता है कि जिस तरह से मेंलिय केंसर का अर्थ होता है केंसर जो है यह ग्रीक वर्ड क्रेयब का मतलब होता है कि मूभ स denial direction और उसके बाद, similarly उसी तरह जो यह cancer disease है, यह भी क्या होता है कि, fast move होता है, all direction, spray पूरा बहुत जल्दी से फाइलता है, body के all direction, all tissue में, all organ में यह फाइलना स्टार्ट हो जाता है, और यह भी fast spray होता है, इसी लिए, इसको क्या क्या है, उसके बाद, इस अबरिबेटेड है, इस तो आपने केंसर का मतलब समझ गया होगा आखिर का मतलब क्या होता है तो आपने अभी तक जाना है कि जो मेलिगनेंट्यूमर होता है उसको कैंसर कहते हैं लेकिन एक ट्यूमर होगा किस कारण से कोई तो कारण होगा ऐसा एस्टरेशर होगा तो सबसें कारशीनोजेन है कारसीनोजेन एक टर्मिनोलो justamente है आखिर कारसीनोजेन होता क्या है एफिजिकल, केमिकल और बायो लोजिकल ईस्ट्रेसर डेट logo, काउज, नियूप्लास्टिक चेंज़ेज इन एबनॉर्मल सेल्स, जो ट्यूमर है, उसमें जो नियूप्लास्टिक चेंज़ेजेज हुए हैं, जो रोध हुए हैं,ॉसका क्या है, कि उसका कोईそして जोज हो सकता है केमिकल भी हो सकता है, बायोलेजिकल भी हो सकता है, जैसे कि सिगरेट से क्या होता है, सिगरेट से भी कैंसर होता है, सिगरेट पीने से क्या होता है, कैंसर होता है, और सिगरेट में क्या पाय जाता है, निकोटीन, सिगरेट में निकोटीन पाय जाता है, और यह जो निकोटीन जो है यह केमिकल कार्सीनोजेन है यह क्या है केमिकल कार्सीनोजेन जिसे कि किसी को गैस्ट्रिक जो है गैस्ट्रिक जो गैस्ट्रिक शिस्टम है उसमें क्या है एच पाइलोडी जो होता है एच पाइलोडी इसके करण क्या होता कि गैस्ट्रिक शिस्टम जो होता उसमें क्या हेम मुक्र आप से कारण करसी मार्ण केमिकल, हीजिकल, प्रया-ईवितों वे कारसीटन है नहीं होता है दूसरत कंछा ही आफिर क्या होुजतेश कहा हम तया करण कंछा स्मिझते हुआर्टां ते नो हरत कार्ष्टत Movies तो चलिए जानते हैं, the transfer of disease, disease का क्या होगा, transfer हो रहा है, from one organ to part two, one organ or part two another, not directly connected with it, directly यह connected नहीं रहा था, लेकिन यह जो disease है, यह एक organ से दूसरे organ में क्या हो रहा है, क्या transfer हो रहा है, जैसे कि यह lungs रहा, जैसे ही हमारा lungs रहा, lungs का cell यह हमारा pancreal रहा, pancreal में क्या होगा, कि यह file ना start होगा, तो यह दो माधियम से file सकता है, एक lymph के माधियम से file सकता है, दूसरा क्या होता है, कि blood के माधियम से file सकता है, तो जो ट्यूमर ऑफ जो कनेक्टिव टिशू रहता है ट्यूमर ऑफ कनेक्टिव टिशू को क्या कहते है सार कोमा कहते है और यह किस कारण कैसे फैलेगा यह बलर्ड के माध्यम से फैलेगा इसका एस्प्रेड होने का होगा यह बलर्ड के थूर्ड होगा ट्यूमर अफ ट्यूमर अफ एपिफेलियल टिशू इसको कहते हैं कार्सीनोमा और यह कैसे इस्प्रेड होगा? यह लिम्प के माध्यम से इस्प्रेड होगा। यह होगा यह होगा लींप गे असे बेदा कि मतलब टीश्यों और कॉनेक्टिव टीश्यू तो यह और किभल्लों जैसे तरकोमा रहेगा तो उसका कर्षे एस पूंब program यह और उसकों नकलब के 帖िसेंत में कम क्षेंतिक सुम्स पुने मुद्ट में delle açık कि सारकोमा रहेगा तो फ्लोड को जो संधियों गया है तो जूग नेक्टिव करना है ते ख्ल constitu पीजिया है तो जिसमें को िर्ट खे Seit lequel Intel कि अपिधेलियल स्वध्य यह इस तरह से आपको अराम से कुस्ट्व करना अच्छे से कुस्ट्व करना एक एक इसलिए टर्मिनोलोजी आपको धियान दखना मैं चीज श्टार्ट करों यह भी फॉस्ट स्रीज होने वाला है इसके आगे हम सारी basic से basic सारे एक एक चीज को बताएंगे तो चली आप चानते हैं कि Carcinome क्या होता है Garcinome जो होता है Malignant Tumor Of Epithelial Tissue जो क्या होता है Malignant Tumor Of Epithelial Tissue और Tumor Of Epithelial Tissue क्या होता है कि यह Carcinome होता है और यह Spread कैसे होता है shaag सारकोमा क्या होता यह सारकोमा क्या होता है क्या होता है जैसे तू सेersonal और किस तरह से फइलेगा रूट और क्या रहेगा Diviru ट्मछ एसमदल टिशु जो होता है जो कार्शिनोमा होता है इसका क्या है रूट तो इसका root of metastasis क्या रहेगा root of metastasis इसमें रहेगा blood अगर क्या रहेगा कि यह दोनों रहेगा अगर क्या रहेगा कि कार्शिनोमा भी में रहेगा और सारकोमा भी रहेगा और उसमें options जो रहेंगे अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे ताकि मैं इसका अगला श्रीज लाती रहूंगी ताकि आप लोग क्या करेंगे इसको देखते रहेंगे और सीखते रहेंगे तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में